इसमें भी एक अच्छा एक्शन आपको आते हुए दिखा है। अनिल जी की तरफ से तो सुबह रिकमेंडेशन भी थी। क्या है खबर औरोबिंदो के लिए, आइए जानते हैं नूपुर के साथ। नूपुर बताएं इसमें क्या चल रहा है।
पॉजिटिव खबर आती हुई देखिए, यहाँ पर भी कंपनी पहली बार अपना बायबैक करने वाली है। 18 जुलाई के दिन अनाउंसमेंट आते हुए दिखेगी, बोर्ड बैठक है 18 जुलाई को, तो उसके बाद बायबैक का जो भी अनाउंसमेंट है वो आते हुए नजर आएगा। प्रमोटर्स के पास फिलहाल देखें तो 51.8% हिस्सेदारी है कंपनी में और कंपनी की जो नेटवर्थ है वो भी करीबन 30,000 करोड़ के आसपास की है। अब बायबैक में दो ऑप्शन होते हैं, एक तो या तो 10% बोर्ड अप्रूवल से कंपनी करती है या फिर स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके 25% तक का मैक्सिमम बायबैक कर सकती है। अगर 10% का बायबैक करेगी कंपनी तो बायबैक की वैल्यू करीबन 3,000 करोड़ के आसपास आती हुई नजर आएगी। स्पेशल रेजोल्यूशन के साथ करती है बायबैक तो 7,460 करोड़ तक का बायबैक कंपनी करती हुई नजर आ सकती है टेंडर ऑफर के जरिए। लेकिन कंपनी के पास सिर्फ 6,300 करोड़ तक का कैश अवेलेबल है, तो 25% का क्राइटेरिया शायद वहां तक कंपनी ना जाए और 10% वाले क्राइटेरिया में ही इस बार बायबैक आते हुए नजर आ सकता है। लेकिन अगर ओपन मार्केट के जरिए बायबैक करती है तो उसकी मैक्सिमम लिमिट 15% के आसपास होती है, जिसका अमाउंट 4,480 करोड़ के आसपास आता है। तो प्राइस निकालना थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि कंपनी पहली बार बायबैक करने वाली है, लेकिन 10% के हिसाब से देखें तो करीबन 3,000 करोड़ तक का बायबैक यहाँ पे आते हुए नजर आ सकता है। और स्टॉक में भी अच्छा रनअप दिखा है, पिछले एक साल में 80% से ज़्यादा स्टॉक ऊपर ट्रेड करते हुए आपको नजर आ रहा है।
हम्म।